Naam Namak Nishan के एपिसोड सेवंथ में स्वागत है आप सभी का और इस एपिसोड का नाम है रिसाइलेंट रिजॉल्व और इस एपिसोड की ही स्टार्टिंग होती है हमारे बास्केटबॉल कंपटीशन से, जहां पे टीम कोहिमा और टीम जोजीला लड़ने के लिए तैयार है एक दूसरे से एंड फिर बास्केटबॉल मैच चालू होता है। इधर जोजीला वाले भी कम नहीं है भाई साहब, इनका जो गेम है वो अपने गेम पे बने हुए हैं, ये मार पीट के खेलते हैं, कूट पीट के खेलते हैं, लेकिन कोई इनकी बात मानता ही नहीं है। एंड then होता यह है सब एक ही स्ट्रेटेजी पे चल रहे हैं कि भाई कैप्टन और गुरबाज को पकड़ लिया तो सब कुछ हमारे हाथ में आ जाएगा, पर वही दोनों तो हाथ में नहीं आते हैं और वो बास्केट पे बास्केट किए जाते हैं। एंड फाइनली ये एक मोमेंट आता है जिसमें आप लोग बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे कि हमारी टीम कोहिमा नौ साल बाद फाइनल में पहुंचती है। इस बार इन लोगों ने डट के मुकाबला किया है सबका। अब भाई ये लोग खेल के आए हुए होते हैं तो भाई इनको चोट लगी होती है एंड फिर होता यह है टीम के कैप्टन जो युवराज है वो बात कर रहे होते हैं नर्स से कि भाई आपकी डॉक्टर कहाँ है, कब तक आएंगी वो। और तभी एक लड़की आती है और ये वही लड़की होती है जो एपिसोड की स्टार्टिंग में यानी कि फर्स्ट एपिसोड में भिड़ी थी युवराज से। एंड फिर युवराज लट्टू हो गया था इसको देख के। एंड जब युवराज इसको देखता है तो भाई कुछ बोल ही नहीं पाता है। इधर गुरबाज जी जो है उनको सब चीज दो दो दिखाई देती है एंड वो इधर से उधर भाग रहे होते हैं। कभी टीना को पकड़ने के लिए नर्स को ले जाते हैं या, या तो कभी युवराज को ही पकड़ लेते हैं। फिर जो डॉक्टर टीना है वो उनको सबको लेके जाती है और उनका इलाज करती है, सब देखती है। एंड फिर होता यह है टीना बोलती है कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइस, आप नौ साल बाद फाइनल में पहुंचे हैं। एंड then होता यह है दिखाया जाता है हमारे युवराज कुछ नहीं बोल रहे होते हैं। एंड फिर वहां पे फैज है वो बोल देता है अरे युवराज तेरे को भी तो चोट लगी है ना, दिखा दिखा टीना डॉक्टर को दिखा। एंड फिर टीना डॉक्टर जो है युवराज को देख रही होती है एंड फिर कहती है कि आपके शोल्डर में दर्द है ना, तो एक काम करो अपनी टी शर्ट उतारो। और भाई साहब युवराज की बॉडी आय हाय हाय हाय, कोई भी लड़की पागल हो जाए, ये तो फिर भी एक डॉक्टर है, पर डॉक्टर इतनी आसानी से कहाँ पिघलने वाली थी। युवराज कुछ नहीं बोलते हैं ना, कोई आंखों में प्यार हो जाता है। डॉक्टर टीना जो है सबको देख के चल देती है एंड इधर युवराज देखते रह जाते हैं। अब दिखाया जाता है देव को। देव जो है वो मिलने आते हैं अकेडमी के सबसे बड़े हेड से एंड ये देव के पापा के अच्छे दोस्त भी हैं। अब होता यह है देव जो है वो कुछ मिठाइयां लेके आया है एंड फिर वो मना कर देते हैं कि भाई ये मुझे नहीं चाहिए क्योंकि मेरी उम्र हो चुकी है और मीठा खाना मेरे बस की बात नहीं है, क्योंकि ये मिठाई इनको इनके बेटे ने भेजी होती है। और इनका बेटा कौन होता है? वही हैकर जिस हैकर से हमारे देव ने इंफॉर्मेशन निकलवाई थी चेन्नई के बारे में। और इसके डैड अपने बेटे को इसलिए नहीं पसंद करते हैं क्योंकि वो आर्मी में नहीं आना चाहता था और उसने एक कंपनी ज्वाइन की जिसमें वो काम करना चाहता था, जिस वजह से उसके डैड अपने बेटे से नाराज थे। एंड फिर देव को वो कह देते हैं कि भाई तुम ये मिठाई ले जाओ और ये तुम्हारे लिए ही है। एंड फिर देव वहां से चला जाता है। इधर दिखाया जाता है जब देव जा रहे होते हैं तभी उन्हें मिलते हैं हुडा साहब और सतपाल हुडा। जब मिलते हैं तो फिर इन दोनों की बातें चलती हैं। इधर ये लोग बातें कर रहे होते हैं अपने लाइफ के बारे में एंड फिर दिखाया जाता है एक लगेज। तब देव पूछते हैं ये लगेज किसका है एंड सतपाल हुडा कहते हैं कि एक बच्ची आई है वो मेरे साथ ही रहती है। अब बताया जाता है कि देव जो है वो कहता है कि ये वही बच्ची है क्या जिसको आपने वॉर में से बचाया था और इसके मम्मी पापा तो मर गए थे ना। और फिर सतपाल हुड्डा कहते हैं हाँ तुम सही कह रहे हो। एंड फिर वो कहते हैं कि इसके माँ पापा नहीं है, लेकिन ये ही मेरी अब सब कुछ है और मैं इसमें बेटी की तरह मानता हूँ। फिर होता यह है, यहाँ पे देव को मैसेज मिलता है कि भाई जो हार्ड डिस्क थी उसमें कुछ इंफॉर्मेशन मिली है और एक वॉइस मिली है जिसे आपको सुनना चाहिए। एंड तभी देव जो है वो मूव कर जाता है अपने मिशन के लिए। अब दिखाया जाता है सारे लोग जो है वो बास्केटबॉल मैच के लिए बात कर रहे होते हैं बाहर। एंड फिर होता यह है, युवराज बोलता है गुरबाज कहाँ है, पर गुरबाज तो कहीं दिख ही नहीं रहा होता है। एंड फिर युवराज बोलता है ठीक है, एंड मैं जा रहा हूँ गुरबाज को ढूंढने। तभी दिखाया जाता है वहां पे आ जाती है नीति और नीति सबको डांटने लग जाती है कि ये क्या टाइम है और तुम्हें अपने रूम में होना चाहिए था, जाओ अपने रूम में आराम करो। पर युवराज जो है वो ढूंढने निकलता है गुरबाज को और जब युवराज गुरबाज को देखता है तो वो दूसरी टीम वालों के साथ होता है और टीम वाले होते हैं नौशेरा वाले। एंड फिर यहां समझ जाता है गुरबाज का कुछ ना कुछ जरूर चक्कर है। इधर दिखाया जाता है सुबह हो जाती है और अगले दिन ही अब मैच चालू है। एंड then team Kohima और टीम नौशेरा भिड़ जाती है एक दूसरे से। टीम नौशेरा और टीम कोहिमा एक दूसरे को बढ़िया टक्कर दे रहे होते हैं, बहुत बढ़िया टक्कर दे रहे होते हैं और कोई भी किसी से कम नहीं था। और पहली बार कोहिमा ने नौशेरा को इतनी बड़ी टक्कर दी थी और बहुत अच्छे से टैकल कर रहे थे। इस वजह से बस एक ही पॉइंट लेना रह जाता है। शेर जो है वो ट्राई करता है कि भाई मैं बॉल पास कर दूं, पर वो बॉल पास नहीं कर पाता है एंड वो गोल करने की कोशिश करता है लेकिन उससे गोल होता ही नहीं है। एंड इधर एक बार फिर टीम नौशेरा जीत जाती है एंड टीम कोहिमा हार जाती है एंड इनके नसीब में फिर से मायूसी ही मिलती है। पर इन लोगों ने बहुत अच्छी स्पिरिट दिखाई और अच्छे से सब कुछ टैकल किया, लेकिन वापस से हार ही मिली है इन लोगों को। इधर दिखाया जाता है ये जब खाना खाने बैठे होते हैं तो टीम नौशेरा वाले आके मजाक उड़ा देते हैं सबका और कहते हैं कि तुम लोग तो लूजर्स ही हो, बोलना ही आता है तुम लोगों को, लेकिन जीतना हमें आता है और हम जीत के दिखाते हैं। फिर दिखाया जाता है हमारे जो युवराज है वहां से उठ के चले जाते हैं। एंड फिर जब उन्होंने गुरबाज और टीम नौशेरा वाले के आदमियों को मिलते हुए देखा था तब वो जाते हैं गुरबाज के पास और उससे लड़ने लग जाते हैं और यहाँ तक ये भी कहते हैं कि जो गुरबाज है वो गद्दार है और इस वजह से यहाँ पे गुरबाज को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है एंड वो युवराज को मारने के लिए चढ़ जाते हैं। तभी वहां पे फैज, शेर, तात्या सब आ जाते हैं एंड वो रोक लेते हैं युवराज और गुरबाज। इधर दिखाया जाता है दुष्यंत सिंह जो है वो बुलाते हैं टीम नौशेरा वालों को और युवराज और फैज को। फिर वो कुछ समझा रहे होते हैं, तभी वहां पे टीम नौशेरा वाला जाता है युवराज के पास और कहता है यार तू बड़ा जल्दी सेंटी हो जाता है, लड़ लिया ना अपने यार से, देख मैंने तेरी ही स्ट्रेटेजी का यूज किया और मुझे पता था कि तू जरूर आएगा वहां, मैं तो गुरबाज को थोड़ा चढ़ा रहा था, मैं उससे कोई भी शेयरिंग की बात नहीं कर रहा था, तो भाई तू बहुत ज्यादा प्रिडिक्टेबल है। एंड फिर वो वहां से चला जाता है। अब युवराज को ये बिलीव होता है कि भाई मैंने जो किया वो गलत किया, मुझे गद्दार नहीं बोलना चाहिए था। अब यहाँ पे दुष्यंत सिंह समझाते हैं कि देखो तुम्हें अपने दोस्तों के साथ मिलकर रहना ही पड़ेगा और जब तक तुम ऐसा नहीं करोगे तब तक तुम किसी चीज में नहीं जीत पाओगे। एंड युवराज ये बात समझ जाता है।
अब होता यह है युवराज को अपने बात का गिल्टी होता है एंड फिर दिखाया जाता है गुरबाज को। गुरबाज को अपने बचपन की सारी बातें याद आ रही होती है कि कैसे लोग उसके पापा को गद्दार कहा करते थे एंड वो रनिंग में पागलों की तरह दौड़ रहा होता है, दौड़ रहा होता है, दौड़ रहा होता है और उसे अपनी माँ की भी बात याद आती है। एंड ये भी याद आता है कि युवराज के साथ उसकी अभी थोड़ी देर में लड़ाई हुई है। एंड फिर वहां पे आ जाता है शेर, जो उसे आके काम डाउन करता है कि भाई तू थोड़ा रुक जा, ऐसा नहीं होता। एंड गुरबाज जो है वो बहुत ज्यादा सदमे में चला जाता है एंड ये जो एपिसोड है यहीं खत्म हो जाता है। तो क्या लगता है अब गुरबाज और युवराज की जो दुश्मनी है वो बढ़ेगी? ये तो बताया जाएगा अगले एपिसोड में। अगला एपिसोड देखने के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिए लाइक और प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है, क्लिक कीजिए, एंजॉय कीजिए।